वालेकुम कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने जा रहे हैं Khaman Dhokla की रेसिपी, यानी जो बेसन से ढोकला बनता है, वो आज हम ट्राई करेंगे। और इतना स्पंजी बनेगा, इतना सॉफ्ट बनेगा, इतना शानदार बनेगा कि आप इसको एक बार बनाएँगे ना इस रेसिपी को तो बार बार ट्राई करेंगे। तो इसको ज़रूर बनाएँ और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपका Khaman Dhokla कैसा बना। इसको आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं और आपके गेस्ट आएँ तो आप उनको बना के खिलाएँ। बहुत ही शानदार उनको पसंद आएगा और आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। बहुत आसानी से बन जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कप पानी लिया है, इसमें मैंने डाला है एक चम्मच नमक और इसके साथ ही मैंने डाला है एक चम्मच Citric Acid. ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है, इसको नींबू का सद भी कहते हैं। इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे चीनी। चार टेबल स्पून चीनी है ये, चार बड़े चम्मच चीनी ली है मैंने। उसको अच्छे से हमें मिक्स करना है तब तक जब तक चीनी एकदम घुल नहीं जाती। तो जब चीनी घुल जाएगी, अब हम इसको साइड कर देंगे और एक बड़े बाउल में मैंने लिया है दो कप बेसन और इसको हम मिलाएँगे वही जो हमने घोल बनाया था Citric Acid और नमक का, उससे हम इसको घोल देंगे। और अगर जो पानी कम लगेगा बैटर बनाने में तो हम अलग से भी इसमें थोड़ा सा पानी मिलाते जाएँगे और इसको घोलते जाएँगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। आप चाहें तो बेसन को छान के भी ले सकते हैं। तो यहाँ आपकी आपको मेहनत करनी है इसे घोलने में। कम से कम सात से आठ मिनट तक आपको अच्छे से इसे मिक्स करना है, बिना रुके अच्छे से आपको इसको मिक्स करना है, क्योंकि अगर आप चाहते हैं आपका ढोकला सॉफ्ट और स्पंजी बने तो आपको इसके अच्छे से घोलना पड़ेगा। दस मिनट मैंने रेस्ट करने के लिए रख दिया था और उसके बाद मैंने इसमें डाला है दो चम्मच तेल, नॉर्मल तेल मैंने लिया है, रिफाइंड तेल। इसको मिक्स कर लेंगे और अब मैं इसमें डालूँगी इनो, नॉर्मल इनो है ये, कोई फ्लेवरफुल ना लें आप। और इसको हम हल्का सा पानी डालेंगे ताकि एक्टिवेट हो जाए और इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। एक मिनट के लिए आप इसको अच्छे से मिक्स करें ताकि इनो पूरा बेसन में अच्छी तरह मिल जाए, ताकि हमारा ढोकला बहुत स्पंजी और सॉफ्ट बने। अभी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक चुटकी खाने वाला सोडा, वो भी मैंने इसमें डाला है। तो क्योंकि मुझे थोड़ा फूला हुआ नहीं लग रहा है इसलिए मैंने इसमें एक चौथाई चम्मच सोडा डाला है, तो उसको भी हम मिक्स कर लेंगे। और देखिए अब हमारा बैटर एकदम तैयार है। हम इसको एक ट्रे में ऑयल लगा लेंगे जिसमें हमें इसे अपने ढोकले को स्टीम करना है। और मेरे पास स्टीमर है, लेकिन अगर आपके पास स्टीमर ना हो तो आप एक पतीली में पानी रखें, बड़ी पतीली में, उसमें जाली रख के नीचे में, और किसी भी थाली में आप तेल लगा के इसको आप अच्छे से बना सकते हैं, स्टीम कर सकते हैं। तो मैंने सारा बैटर इस ट्रे में डाल दिया है और इसको अच्छे से हम बराबर कर लेंगे। देखिए इस तरीके से अब ये बिल्कुल बराबर हो गया है और मेरा स्टीमर एकदम तैयार है, पानी अच्छे से बॉयल हो चुका है। हम इसको ट्रे को इसमें रख देंगे और कम से कम आधे घंटे के लिए हम इसे स्टीम करेंगे। बिल्कुल नहीं खोलना है हमें इसे। आप चाहें तो 25 मिनट में एक बार खोल के चेक कर सकते हैं, लेकिन ये इसमें आधा घंटा लगता है। तब तक हम अपनी चटनी तैयार कर लेते हैं। मैंने लिया एक मुट्ठी धनिया, दो से तीन हरी मिर्च, बिल्कुल भी तीखी नहीं है, आप अपने हिसाब से मिर्च ले लें। और चार से पाँच हमने ली है लहसुन की कली इसमें मैंने डाली है भुनी चने की दाल, एक बड़ा चम्मच, लेकिन आप चाहें तो भुने चने भी आप इसमें डाल सकते हैं। मूंगफली ली है मैंने एक चम्मच, कच्ची मूंगफली है ये, अगर आपके पास रोस्टेड हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने इसमें डाला है आधा नींबू का रस और अब हम इसमें डालेंगे ज़ीरा वन टीस्पून और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक डाल लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे ग्राइंड कर लेंगे और एक चटनी इसकी तैयार कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगती है ढोकले के साथ, तो आप इसको बना लें। बहुत ही शानदार बनी थी ये। तो अब देख लेते हैं, आधा घंटा हो गया है और हमारा ढोकला जो एकदम तैयार है स्टीम होके, तो उसको चेक कर लेते हैं अंदर से हुआ है कि नहीं। तो देखिए मैंने ऐसे चाकू से डाला है तो एकदम साफ़ हमारा नाइफ़ निकला है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए, तो हमारा ढोकला एकदम तैयार है। अगर आपका कुछ गीला निकले, हल्का सा भी लगा हुआ, तो आप पाँच मिनट इसे और स्टीम कर लें। तो उसको मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया है और अब मैं Tadka तैयार कर रही हूँ। एक पैन में मैंने तीन से चार टेबल स्पून Oil लिया है और उसमें डाली एक चम्मच राई। जब राई अच्छे से कड़क जाएगी तो हम इसमें डाल देंगे कड़ी पत्ता और साथ ही दो से तीन हरी मिर्च जिसको लंबा लंबा काट लिया था वो इसमें डाल के हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और जब हरी मिर्च हमारी हल्की सी ब्राउन हो जाएगी, फ्राई हो जाएगी, तब हम इसमें डालेंगे पानी। तो अभी हम इसको फ्राई कर लेते हैं और इसका हल्का सा कलर चेंज होने पे हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैंने आधा ग्लास पानी डाला है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच चीनी। जी हाँ, तड़के में इसमें चीनी डाल के जो हल्का मीठापन होता है वो ढोकले में बहुत टेस्टी लगता है, लेकिन आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है, क्योंकि हमने बैटर में भी चीनी डाली है तो आपको अगर बहुत मीठा नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने इसमें डाला है आधा नींबू का रस और अच्छे से चीनी मिलने तक हम इसे बॉयल कर लेंगे, पका लेंगे। तो अब ये बिल्कुल चीनी डिज़ोल्व हो गई है, हमारा Tadka बिल्कुल तैयार है। तो हमारा ढोकला भी अब ठंडा हो गया है, लेकिन बिल्कुल ठंडा इसे नहीं करना है, हल्का सा वार्म रहना चाहिए। और इसके हम शेप दे देंगे, आप चाहे अपने हिसाब से इसकी शेप काट सकते हैं। तो देखिए कितना स्पंजी लग रहा है, काटने में ही इतना सॉफ्ट लग रहा है। तो हमारा ढोकला बहुत ही शानदार बन के तैयार हुआ। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत आसानी से बन जाता है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। इसको थोड़ा सा हरे धनिए से मैं सजा रही हूँ और अब हम इस पर डाल देंगे Tadka. Tadka भी हमारा बहुत गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का वार्म होना चाहिए, गुनगुना होना चाहिए। तो अब चारों तरफ हर कोने पे हम इसको फैला देंगे तड़के को और 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे ताकि अच्छे से जो पूरा हमारा तड़के का पानी है वो सोख ले, डिज़ोल्व हो जाए इसमें। तो देखिए हमारा ढोकला एकदम तैयार है। चटनी के साथ मैंने इसे सर्व किया है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। ब्रेकफास्ट में आप इसे खा सकते हैं, शाम में भी आप इसको बना के खाएं और बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं। और अगर आपके यहाँ कोई पार्टी हो, मेहमान आने वाले हों, तो आप चाय नाश्ते के लिए इसको ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही शानदार बनेगा और आपके जो गेस्ट आएंगे उनको बहुत पसंद आने वाला है। तो देखिए कितना शानदार और सॉफ्ट ढोकला हमारा बन के तैयार हुआ है। इसको ज़रूर ट्राई करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएँ और बेल आइकन को ज़रूर टच करें ताकि मेरा वीडियो आप तक पहुँचे अपलोड होते ही। मैं आपसे फिर एक नए वीडियो में मिलूँगी, तब तक आप ख्याल रखें अपना और अपनी फैमिली।